Corvus OS क्या एक गेमिंग OS है? चलिए फाइंड आउट करते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office या टेक गेम। क्योंकि आजकल मैं कुछ ज़्यादा ही कंफ्यूज रह रहा हूँ रिव्यू करते टाइम कि ये रिव्यू किस चैनल के ऊपर जाएगा। तो अगर आपको टेक गेम या टेक ऑफिस पर देखने को मिलता है तो आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, और फर्स्ट टाइम विजिट करें दोनों में से किसी चैनल के ऊपर तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए देखते हैं इस अपडेट के अंदर क्या कुछ देखने को मिलता है। बहुत सारे यूजर्स ने कहा कि भाई ये एक गेमिंग रोम है, यहाँ पे काफ़ी स्मूथ गेमिंग होता है, तो इसका आप रिव्यू प्रोवाइड करो। तो फाइनली इसका जो कंप्लीट डिटेल लेके आ गया हूँ। तो फर्स्ट टाइम मैं रिव्यू करने वाला हूँ तो कंप्लीट डिटेल मिलने वाला है, ऑल ओवर सेटिंग्स वगैरह सब कुछ मैं आपको शो करने वाला हूँ, और परफॉर्मेंस कैसे इंक्रीज करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को फुल एंड तक जरूर वॉच करें। यहाँ पे आपको एंड्रॉयड वर्जन 10 देखने को मिल जाता है, और साथ साथ यहाँ पे जो वर्जन है इसका 6.0 का है। बिल्ड डेट यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे है जो 5 जून का 2020 लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है। अभी फिलहाल मैं अंडरग्राउंड यूज कर रहा हूँ, बाय डिफॉल्ट प्री माइनस का कैंडल देखने को मिलता है। तो दोनों के जो अनटूटू स्कोर वगैरह परफॉर्मेंस है वो भी आपको जो मिलने वाला है इस वीडियो में। बस मेरे साथ बने रहें एंड तक, और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। डेवलपर का ऑप्शन जो है पहले से इनेबल रहता है तो आपको इनेबल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एंड्रॉयड का सिस्टम का नेप बार जो कि बाय डिफॉल्ट इनेबल है, और हार्डवेयर बटन भी यूज कर पा रहा हूँ, जो कि बहुत सारे यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हैंडी होता है। इसलिए लोग कहते हैं कि भाई अगर दोनों इनेबल हो तो मज़ा आ जाए। तो यहाँ पे दोनों इनेबल है, देख सकते हो यहाँ पे जो नेप बार एंड्रॉयड 10 का पिल्स भी इनेबल है और हार्डवेयर के लाइटनिंग वगैरह भी इनेबल है। और यहाँ से आप थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन भी जो कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा हैंडी हो जाता है गेमर्स के लिए कि इधर से भी बैक कर लिया उधर से भी बैक कर लिया इस टाइप से। और यहाँ पे आपको अडेप्टिव प्ले बैक वगैरह भी देखने को मिल जाता है, जो कि आप जो कर सकते हो यहाँ पे इसका यूज। वहीं पे बैक की साइड की ओर चलते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सिक्योरिटी, जहाँ पे फेस अनलॉक अभी तक ऐड नहीं हुआ है, तो उम्मीद करते हैं कि जल्दी ये ऐड हो जाएगा, बट फिलहाल के लिए तो ये आपको मिसिंग मिल जाता है। साउंड के प्रोफाइल में आपको देखने को मिल जाता है वही सारे कॉमन ऑप्शन, कोई खास डिफिकल्ट नहीं है। और FPS info का भी एक नया ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि गेमिंग के टाइम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि सबको ये जो भाई इसी के ऊपर डिपेंड करते हैं क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, ऐसा है तो वैसा है। वहीं पे आगे और बढ़ते हैं डिस्प्ले के अंदर, तो आपको देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन एंड डिस्प्ले, जो कि सबसे फर्स्ट में रखा गया है, जबकि बाकी अदर कस्टमर सबसे नीचे रहता है। ऑलवेज ऑन का भी ऑप्शन मिलता है, कस्टम ऑप्शन, जहाँ पे always on, battery level, charging notification, music tracker, double tap, pickup, handwave, pocket, और साथ साथ इसके जो लेंथ वगैरह है जो कितना होना चाहिए वो आप मेंटेन कर सकते हो। यहाँ पे एम्बिएंट वेकअप डिस्प्ले और म्यूजिक ट्रैकर वगैरह भी मिल जाता है। यहाँ पे स्टाइल की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको कई सारे क्लॉक दिए गए जो कि एंशिएंट रोम के अंदर देखने को मिला था। तो जो भी क्लॉक फॉर्मेट आपको पसंद आता है वो क्लॉक फॉर्मेट आप यहाँ पे जो यूज कर सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये कुछ ऑफर जा रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे शो नहीं हो रहा है प्रीव्यू के रूप में, तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। वहीं पे अगर वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाता है इसके बाय डिफॉल्ट, और बाकी थर्ड पार्टी वॉलपेपर वगैरह आप यूज कर सकते हो। नाइट मोड वगैरह वर्किंग है, अडेप्टिव ब्राइटनेस भी आपको वर्किंग मिल जाता है, टैप टू वेकअप working है, गेमिंग ड्राइवर का प्रेफरेंस भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जिसका आप यूज कर सकते हो अगर आप यूज करना चाहते हो तो।
वहीं बैटरी डिटेल जितना मैंने यूज किया है मुझे ठीक लगा है। यहाँ पे एक स्पेशल थीम का ऑप्शन देखने को मिलता है जहाँ से आप प्रीव्यू देखते हुए जो अपने थीम को कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे ही कलर क्या रखना है तो आप जो भी कलर यहाँ पे डिसाइड करोगे उसके अनुसार आपको जो प्रीव्यू देखने को वहाँ पे मिलेगा ऊपर की ओर। जैसा कि मैंने अगर ये कलर सेट किया तो देख सकते हो कलर यहाँ पे जो चेंज हो गया। उसका डिफॉल्ट जो फॉन्ट है वो भी आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। ये जो फॉन्ट आपको नजर आ जाए किस टाइप का अप्लाई हो रहा है। वहीं पे जो मुझे बाय डिफॉल्ट ज़्यादा पसंद आता है तो मैं अक्सर इसी पर रहता हूँ। आइकन शेप आपको ट्रेप डाउन और बाकी तरह ऑप्शन देखने को मिलते हैं, तो जो भी पसंद आता है वो आप यहाँ पे जो चेंज कर सकते हो, प्रीव्यू के रूप में नजर आएगा। यहाँ पे QS का जो आइकन है ये सर्कल, राउंड, फील्ड वगैरह जो भी होना चाहिए वो आप चेंज कर सकते हो। देख सकते हो प्रीव्यू में आपको जो चेंजमेंट नजर आता होगा। वहीं पे जो QS header style है जो कि मैंने एसेंस कलर किया है, जो भी कलर आप डिसाइड करोगे वो ऊपर की ओर देखने को मिलेगा। जिसे आप ट्रांसपेरेंट कर सकते हो, लाइट ग्रे कर सकते हो या फिर बाकी अदर में चेंज है जो कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मेटलिक मैंने यहाँ पे डाल रखा है जो कि काफ़ी मुझे पसंद आता है। टेलीग्राम, नैरो और बाकी अदर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप चेंज कर सकते हो। सिस्टम के बहुत सारे लाइटनिंग दिए गए हैं जैसे कि गूगल डार्क, पिच डार्क और यहाँ पे चौको डार्क, ग्रे डार्क और बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो भी डार्क आपको पसंद है ना उसका आप यूज कर सकते हो। मुझे पर्सनली जो पसंद आता है इसका जो गूगल डार्क है वो, जो कि आंखों को ज़्यादा चुभता भी नहीं है और वर्ड यहाँ पे ज़्यादा लाइटनिंग भी नहीं रहता है। जबकि पिच ब्लैक में कुछ ज़्यादा ही जो लाइट अप देखने को मिलता है और बैकग्राउंड कुछ ज़्यादा ही डार्क हो जाता है। बट ये अपनी अपनी चॉइस है कि आप क्या करना चाहते हो। और इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इस ऑप्शन आपको जो अपने QS panel पे भी देखने को मिलता है, जहां से आप डायरेक्टली टैप करके थीम के ऊपर है जो कलर चेंज कर सकते हो, जो भी कलर आपको यूज करना है। तो ये काफ़ी बेहतरीन लगा जो कि अच्छा है। यहाँ पे FPS वगैरह है जो यहाँ पे भी आप इनेबल कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे भी इनेबल देखने को मिल जाता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है और आप चाहते हो कि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज आपको मिलता रहे तो मेरे टेक ऑफिस और टेक गेम दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके दोनों का नोटिफिकेशन आप इनेबल जरूर करें ताकि आपको इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज मिलते रहे। क्योंकि मैं दोनों चैनल के ऊपर है जो रोम्स के रिव्यू और बाकी अदर चीज़ें और टेक न्यूज भी है जो प्रोवाइड करता रहता हूँ, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और मैं कहीं भी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करूँ आप है जो मिस नहीं कर पाओगे। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें।
तो यहाँ पे आपको गेमिंग मोड भी देखने को मिलता है, स्क्रीन रिकॉर्डर, और यहाँ पे इसका जो कर्वस पार्ट्स देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप जो चेंज कर सकते हो। यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिए गए सिलिनक्स मोड का, यहाँ पे जो प्रिस्ट का, रिबूट वगैरह का, और यहाँ पे डिस्प्ले के जो कलर इन्हेंसमेंट वगैरह है वो भी आप चेंज कर सकते हो। कलर्स भी है जो यहाँ पे चेंजमेंट ला सकते हो, जो कि बाकी अदर रोम्स में किसी किसी में देखने को मिल जाता है। वहीं पे जो बैक की ओर चलते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है इसका एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, जिसका लुक मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। जहाँ पे आपको जो देखने को मिलता है सेम ऑप्शन जो कि मैंने अभी QS panel से इनेबल किया था, उसका नोटिफिकेशन के ऑप्शन में hands up, smart reply, force charging, edge lightning, flash blinking वगैरह नोटिफिकेशन के अंदर तो मैंने आपको शो कर दिया। मिसलेनियस में आपको मिल जाता है स्क्रीनशॉट टाइप कैसा आपको करना है, ड्रैग एंड ड्रॉ का या फिर फुल स्क्रीन वगैरह। तो फुल स्क्रीन में यहाँ पे यूज किया गया है पिक्सल एक्सपीरियंस का है जो फीचर्स वाला, जो कि टैप कर करके आप लॉन्गर क्लिक कर सकते हो, उसके बाद एडिट, शेयर या डिलीट कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो कि वन टाइम में किसी भी लॉन्गर पेज का आप यूज कर पाओगे और शेयर कर सकते हो। वहीं पे gaming mode, pocket detection, screenshot, double tap to sleep, alarm blocker, web blocker, desktop suggestion and condition मिलता है। लॉक के ऑप्शन पे आते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट का प्रीफरेंस, जहाँ पे ऑथेंटिकेशन है और एरर का वाइब्रेशन भी मिलता है। लॉक स्क्रीन के ऊपर है जो आपको मिल जाता है फ्लैश, यहाँ पे lock styles, status bar, double tap, visualizer, media at work और बाकी अदर ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं जो कि काम करता है। यहीं पे आते हैं तो बैटरी का ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलता है, जहाँ पे नोटिफिकेशन लाइट वगैरह इनेबल कर सकते हो, परसेंटेज वगैरह आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो कि सही है। कैरियर लेवल पे मैंने नाम डाला है अपना खुद का MK Arora, जो कि देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दूसरी जगह जो मैंने टेक ऑफिस भी डाला है तो वो भी आपको जो दिखाई देगा आगे सेटिंग की ओर। क्लॉक में वही सेम कस्टमाइजेशन मिलता है। आइकन के अंदर आपको देखने को मिलता है सिंगल आइकन रखना है या फिर क्या, वोल्टेज आइकन भी कई सारे दिए गए हैं जो कि आप अपने मर्जी के साथ चेंज कर सकते हो, जैसे कि OOS है, HD है, MIUI है और अनदर है। अभी फिलहाल मैं सिम निकाल रखा हूँ, बट मैंने सिम को चेक किया है तो काफ़ी स्टेबल आपको नेटवर्क देखने को मिलता है, तो कोई भी दिक्कत आपको नेटवर्क फ्लक्चुएशन में नहीं मिलता है। वहीं पे कीप पुल डाउन और डेली डेटा यूज का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको बताता है कि आपने कितना डेटा है जो यूज किया है। आप देख सकते हो यहाँ पे 0 बाइट है क्योंकि अभी सिम है जो मैंने एग्जिट कर रखा है। वहीं पे जो कस्टम फोल्डर जो कि टेक ऑफिस मैंने डाला है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, तो ये भी आप जो एडिट कर सकते हो। और बाकी अदर ऑप्शन जैसे कि हेडर इमेज वगैरह ब्लर करना और यहाँ पे टाइल्स वगैरह रो एंड कॉलम मेंटेन करना, स्टाइल्स वगैरह, स्लाइडर, ब्राइटनेस कंट्रोलर जो कि कॉमन है, जो कि मैक्सिमम रोम में मिलता है। यहाँ पे ट्रैफिक वगैरह भी इंडक्टर मिल जाते हैं और यहाँ पे जो ट्रैकर मिलता है, इसे अगर आप फर्स्ट टाइम इनेबल करते हो तो आपका डिस्प्ले एक बार लॉक हो जाता है, जो कि होवोकोएस में भी सेम देखने को मिलता है। वहीं पे इधर की ओर आते हैं तो आपको जो बटन देखने को मिलता है, जहाँ पे किल बटन और बाकी स्टेप्स वगैरह लेफ्ट राइट वगैरह कर सकते हो। और इसका जो वॉल्यूम पैनल है बिल्कुल ही डिफरेंट देखने को लगता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा जो अच्छा लगा यहाँ पे। तो कुछ इस तरह का आपको वॉल्यूम पैनल स्लाइडर देखने को मिल जाता है। वहीं पे पावर मेनू में आप एडवांस बूट मेनू है जो इनेबल कर सकते हो और डिसेबल। नेप बार में आपको नेप बार इनेबल रखना है, ऑन स्क्रीन का या फिर डिसेबल करना है, वो भी ऑप्शन मिल जाता है। तो चॉइस आपके ऊपर है कि क्या करना है। अगर आपको हार्डवेयर डिसेबल करना है तो वो भी आप यहाँ पे कस्टम है जो कर सकते हो। जैसे कि ये रहा हमारा हार्डवेयर बटन का, तो इसे हम ऑन करके इसे ऑफ करेंगे, इसे इनेबल कर देंगे, तब हमारा हार्डवेयर बटन ऑफ हो गया। हम डायरेक्ट आप सॉफ्टवेयर की का है जो यूज कर सकते हैं या फिर आप दोनों का भी यूज कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा हैंडी हो जाता है बेसिक यूज के लिए। और इतना अच्छा हो जाने के बाद जो हर यूजर्स जो कि गेमिंग करता है उसे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन एक्सेस मिल जाते हैं हर एक जगह से, जो कि इस रूम में है जो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है गेमिंग करने में। यहाँ पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डर भी देखने को मिलता है, बट इसका एक छोटा सा कमी है कि ये फिलहाल काम नहीं कर रहा है। तो उम्मीद है कि नेक्स्ट अपडेट में इसे फिक्स कर दिया जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे जैसे इनेबल करता हूँ और इसे जो टैप कर देता हूँ, स्क्रीन जो हमारा लॉक हो जाता है और जो यहाँ पे रिकॉर्डिंग है वो रुक जाती है। यहाँ पे फिर से ट्राई कर लेते हैं एक बार, तो फिर से हम स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करते हैं, इन दोनों ऑप्शन को हटा देते हैं और इसे डिसेबल कर देते हैं, इसे थोड़ा सा कम करते हैं और फिर से इनेबल करते हैं। आप देख सकते हो फिर से है जो ये लॉक हो गया। तो इसका एक बग देखने को मिलता है जो कि उम्मीद करते हैं कि जल्दी फिक्स हो जाएगा। तो इस रोम पे जितने भी कस्टमाइजेशन है ना वो काफ़ी अच्छे हैं, जो कि एक गेमर्स को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं अलग अलग तरीके से, जिसकी वजह से अक्सर है जो आप लोगों का यही कमेंट रहता है कि भाई ये काफ़ी दमदार है गेमिंग वगैरह के लिए, लेकिन छोटी मोटी कमियाँ भी अवेलेबल है जो कि ज़रूरत है फिक्स होने की।
अभी जो मैं अंडरग्राउंड कर्नेल यूज कर रहा हूँ इसके ऊपर काफ़ी अच्छा खासा AnTuTu का स्कोर मिला है, जो कि आपको जो गेमिंग अच्छा तो करवाता ही है और बैटरी का भी अच्छा प्रोवाइड करता है, जो कि 97183 का है। आप चाहो तो और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हो प्योर CF kernel का यूज करते हुए, लेकिन वहाँ पे आपको बैटरी ड्रेन कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ वो गेमिंग के लिए है, not for battery. अब जो इसका बाय डिफॉल्ट कर्नेल हमें देखने को मिलता है जो कि प्री प्लस का है, तो उसका एक नज़र डाल लेते हैं AnTuTu के स्कोर के ऊपर। तो ये रहा AnTuTu का स्कोर बाय डिफॉल्ट जो कि 89684 का है, जो कि इस पे आपको प्रेप के साथ देखने को मिल जाता है। तो I hope so guys कि मैंने आपको कंप्लीट डिटेल दे दिया इस रोम से रिगार्डिंग कि क्या कुछ हमें नया देखने को मिल जाता है। फिर भी आपके पास कोई क्वेश्चन या डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन का यूज कर सकते हो। और यहाँ पे कॉलिंग से रिलेटेड भी सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि अक्सर यूजर्स है जो यहाँ पे यूज करते हैं और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी होते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट यही रहेगा, सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपको टेक ऑफिस या टेक गेम पे देखने को मिलते रहे और आप ये डिसाइड कर पाओ कि आपको अपने Redmi Note 4 के डिवाइस के अंदर कौन सा रोम यूज करना चाहिए और कौन सा रोम यूज नहीं करना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।